हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं जीएनएम कोर्स के बारे में। तो दोस्तों, जीएनएम कोर्स क्या है और इसके फॉर्म कब शुरू हो रहे हैं और जीएनएम में कौन एडमिशन ले सकता है, इन सभी मुद्दों को लेकर के आज हम चर्चा करेंगे। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें। देखिए दोस्तों, इस साल बच्चों को काफ़ी समय हो गया इंतज़ार करते हुए और अक्सर मेरे से ये प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं कि सर जीएनएम के आखिर फॉर्म आएंगे कब और कब से हम जीएनएम में एडमिशन ले पाएंगे और क्या ऐसा कोई सिस्टम है जिसके तहत हम बिल्कुल जीएनएम निःशुल्क कर सकते हों। तो इन सारे मुद्दों के बारे में मैं आपको विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाला हूं। देखिए दोस्तों, जीएनएम साढ़े तीन वर्ष का डिप्लोमा कोर्स है, पहले तो आप ये जान लो। अब जीएनएम में एडमिशन कौन ले सकता है, क्या योग्यता है, तो हर एक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट, हर एक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट, चाहे वो साइंस से हो, चाहे वो आर्ट्स से हो, चाहे वो कॉमर्स से हो, चाहे वो कृषि विज्ञान यानी एग्रीकल्चर से हो, ट्वेल्थ पास स्टूडेंट जीएनएम कर सकता है। ठीक है, तो अब अगर हर एक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट जीएनएम कर सकता है तो फिर जीएनएम की फ़ीस क्या रहती है, तो ये भी सुन लो आप। जीएनएम की जो फीस निर्धारित कर रखी है वो है पचास हज़ार रुपये पर ईयर। तो जीएनएम की फ़ीस पचास हज़ार रुपये पर ईयर, ये फीस है प्राइवेट कॉलेज की। लेकिन यदि आपका नंबर आ जाता है गवर्नमेंट कॉलेज में तो आपकी जीएनएम की फ़ीस न के बराबर है। एक तरह से मैं कह रहा हूँ निःशुल्क जीएनएम कर पाओगे। कुछ कॉलेजों की एक सौ अस्सी रुपये फीस है, कुछ की जो है पाँच हज़ार रुपये फीस है, ठीक है ना। अब तो फिर हमें गवर्नमेंट कॉलेज से जीएनएम अगर करनी हो तो उसके लिए करना क्या पड़ेगा, तो सुनिएगा। गवर्नमेंट कॉलेज से अगर बिल्कुल निःशुल्क या नाम मात्र की फीस में आप जीएनएम करना चाहते हो, अथवा प्राइवेट कॉलेज में अगर आप सीधा एडमिशन लेते हो तब तो डोनेशन देना पड़ता है आपको फीस के अलावा। तो अगर आप उस डोनेशन डोनेशन से बचना चाहते हो तो आपको इस वेबसाइट पर आकर के, ये वेबसाइट कौन सी है, ये वेबसाइट है राज स्वास्थ्य। इस वेबसाइट पर आकर के आपको जीएनएम के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, प्रवेश के लिए फॉर्म भरना पड़ेगा। क्या इस साल के फॉर्म निकल चुके हैं क्या? नहीं, अभी तक इस साल जीएनएम एडमिशन से संबंधित फॉर्म नहीं निकले हैं। आप देखिए यहाँ पे एक नोटिस दिख रहा है, जीएनएम प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन पोर्टल सत्र 2020-21। तो ये जो आपको नोटिफिकेशन दिख रहा है ये पिछले साल का है। अगर यहाँ पे इसी नोटिफिकेशन में अगर 21-22 आ जाए तो फिर आप ये समझो कि ये इस साल के फॉर्म स्टार्ट हो गए। लेकिन तो फिर ऐसा आएगा कब? तो दोस्तों सितंबर के अंतिम सप्ताह में, क्योंकि राज्य स्वास्थ्य के जो अधिकारी हैं और जो गवर्नमेंट जीएनएम कॉलेज में पढ़ाने वाले जो शिक्षक वर्ग हैं, उनका ये कहना है कि इस बार जीएनएम के जो फॉर्म भरे जाने प्रारंभ होंगे वो सितंबर के लास्ट वीक में होंगे। जहां तक अभी जो जानकारी मिली है उसके अनुसार सितंबर के लास्ट सप्ताह में किसी भी वक्त जीएनएम में एडमिशन के लिए फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे।
तो जैसे ही जीएनएम के फॉर्म निकलते हैं आपको राज्य स्वास्थ्य वेबसाइट खोलनी है और उसके बाद में यहाँ पे एक लिंक दिखेगा, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। ठीक, जैसे ही इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने दोस्तों इस प्रकार का एक इंटरफेस खुलेगा। देखिए ये वाला। तो जैसे ही ये इंटरफेस आपके सामने खुले तो देखिए आप इसमें क्या लिखा हुआ है, जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु ऑनलाइन पोर्टल सत्र 2020-21। अब यहाँ पे लिखा हुआ है 20-21, लेकिन जैसे ही अभी फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ हो गया 21-22। अब देखिए, तो जैसे ही ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे तो फिर हमें कौन से डॉक्यूमेंट चाहिएंगे भाई ऑनलाइन फॉर्म में। ऑनलाइन फॉर्म में आपको 3-4 डॉक्यूमेंट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत रहती है। एक तो 10वीं की मार्कशीट, एक 12वीं की मार्कशीट और एक आपका जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट। ये तीनों डॉक्यूमेंट हर एक स्टूडेंट के पास में होने चाहिए, जनरल को छोड़ करके। ठीक है, तो जैसे ही आपके फॉर्म निकलेंगे आपको इस साइट पर आना है। इस साइट पर आकर के आपको पहले रजिस्ट्रेशन करवाना है। ठीक, जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे तो फिर आगे हमें कॉलेज किस आधार पे मिलेंगे, तो कॉलेज आपको मिलेंगे 12वीं के परसेंटेज के आधार पे। ट्वेल्थ में आपके जिस प्रकार से परसेंटेज होंगे उसी के अनुरूप आपको कॉलेज मिलेंगे। तो मान लीजिए अगर कोई एक स्टूडेंट है जिसके 12वीं में परसेंटेज बहुत बढ़िया है, ठीक है, मान लो उसके 90 परसेंटेज है किसी के, तो जिनके परसेंटेज 90 के आसपास है उन्हें जीएनएम की कौन सी कॉलेज मिलेगी भाई? गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी। जीएनएम की गवर्नमेंट कॉलेज केवल उन बच्चों को मिलेगी जिनके ट्वेल्थ में 90 परसेंटेज या उससे ऊपर है। हाँ, लेकिन यदि कोई स्टूडेंट एससी एसटी का है तो उसे 85 या 80 परसेंटेज तक भी गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना है। ठीक है, इसके अलावा ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की भी मेरिट नीचे रहेगी। लेकिन यहाँ पे एक बात बताना चाहता हूँ, जीएनएम के अंदर 80% सीटें, 80% गर्ल्स के लिए रिजर्व रहती है और 20% सीटें ही बॉयज़ के लिए होती है। इस काउंसलिंग के थ्रू मैं बात कर रहा हूँ, जो यहाँ काउंसलिंग होगी ना, इसमें हर एक 100 सीट में से 80 सीट पर लड़कियाँ, अब लड़कियाँ अवेलेबल नहीं रहती है तो फिर लड़कों को एडमिशन देंगे। ठीक, इसके अलावा यहाँ पे एक और बात है, जीएनएम कर तो सकता है कोई भी आर्ट्स का और साइंस का, लेकिन यहाँ जब आप फॉर्म भरोगे तो मान लो कोई 2 सीटें हैं और एक, अ, 85 दोनों बच्चों के परसेंटेज है, तो पहले उसको लिया जाएगा जो साइंस से है। मतलब साइंस के बच्चे को, साइंस में जो बायोलॉजी कैटेगरी से बच्चा है उसको प्राथमिकता मिलती है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि आर्ट्स के बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता, आर्ट्स के बच्चों को भी एडमिशन मिलता है।
ठीक है। अब मान लीजिए आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिला तो कोई फर्क नहीं पड़ता दोस्तों, इसी काउंसलिंग से फिर बाद में प्राइवेट कॉलेज भी मिलेंगे। तो अब कोई स्टूडेंट सोचेगा सर मैं ये फॉर्म भर के प्राइवेट कॉलेज क्यों लूँ, मैं तो डायरेक्ट ही प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकता हूँ। अरे भैया, आप अगर डायरेक्ट प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो प्राइवेट कॉलेज वाले फर्स्ट ईयर की fees तो कितनी है, पचास हज़ार रुपये हैं, लेकिन कॉलेजों में डोनेशन चलता है एक लाख रुपए तक आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, या आपको करीब करीब पचास हज़ार रुपये डोनेशन देना पड़ेगा। तो आप इतना भारी डोनेशन क्यों देंगे? यदि आपके परसेंटेज अस्सी से ऊपर है, अस्सी परसेंटेज या उससे ऊपर है, तब तो हर एक बच्चे को ये फॉर्म भराना चाहिए। और जो ई डब्ल्यू एस है, एस सी है, एस टी है, O B S, O B C के बच्चे हैं, अगर उनके फर्स्ट डिवीज़न भी है तब भी मेरा ये मानना है कि आपको जीएनएम का ये फॉर्म ज़रूर भराना चाहिए, जिससे कम से कम आपका डोनेशन तो बचेगा, आपके मन के मुताबिक आपको बढ़िया कॉलेज तो मिलेगी, ठीक है ना। तो मैं यहाँ क्लियर कर दूँ, तीन चार चीज़ें हैं, आप फिर से जान लो। जीएनएम ट्वेल्थ पास स्टूडेंट कर सकता है, ठीक। दूसरी बात, जीएनएम में एडमिशन के लिए कोई टेस्ट नहीं होता, ठीक, सीधा परसेंटेज बेस पर एडमिशन होगा, ठीक है। इसके बाद में परसेंटेज बेस पर Cut Off निकलेगी। पहले जो जिनके परसेंटेज अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी, और फिर उत्तरोत्तर कम परसेंटेज वालों को प्राइवेट कॉलेज मिलेगी, ठीक है। लड़कियों को थोड़ी प्राथमिकता है, लड़कों की सीटें कम हैं, साइंस वालों को थोड़ा ज़्यादा महत्व देते हैं, बाकी सब्जेक्ट वालों को कम इम्पोर्टेंस देते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक इश्यू और है जिसके बारे में बताना चाहता हूँ। तो फिर fees कब जमा करानी है? क्या ये फॉर्म भरते टाइम fees जमा करानी है क्या? बिल्कुल भी नहीं। यदि Cut Off आने के बाद आपको कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है तो ही आपको fees जमा करानी है, और वो भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया तब तो उसकी fees नाम मात्र की है, ठीक है। अब एक न्यूज़ पता नहीं ये कहाँ से निकल के आ रही है, लोग कह रहे हैं कि इस बार से तो जीएनएम बंद हो रही है, जीएनएम तो आगे बंद हो जाएगी, जीएनएम क्यों कर रहे हो आप? ये न्यूज़ बड़ी पे, भारी पैमाने पर चल रही है और बच्चे कंफ्यूज भी हो रहे हैं। अरे भैया, पहली बात तो ये है कि जीएनएम इस साल से बंद नहीं हो रही और अगले साल से भी बंद होगी या नहीं होगी, इस मामले में कोई सत्यता नहीं है, कोई स्पष्टीकरण भी नहीं है, ठीक है। यदि इस बार इस बार आपने जीएनएम में एडमिशन ले लिया और अगली बार बंद हो भी गई तो आपके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको तो तीनों साल की पढ़ाई व्यवस्थित करवाई जाएगी। तो अगर मान लो अगले साल से बंद हो गई तो क्या पीछे जितने भी जीएनएम किए हुए हैं उनको कहीं नौकरी नहीं मिलेगी क्या? बिल्कुल मिलेगी, वैकेंसी निकलेगी, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। ये एक भ्रम जाल है, बहुत से लोगों को जानकारी नहीं होती, इसलिए वो इस तरह की खबरें प्लांट करते हैं। आपको घबराना, कंफ्यूज होना बिल्कुल नहीं है। जीएनएम बहुत ही बढ़िया पाठ्यक्रम है और आज के समय में हॉस्पिटल के अंदर अगर कोई सबसे ज़्यादा काम करता है, सबसे ज़्यादा मेहनत करता है, कोविड पेशेंट की केयर करता है, तो वो ये जीएनएम स्टाफ ही होते हैं। तो इसलिए बहुत ही अच्छा मेडिकल लाइन में कोर्स है। मेरा ये मानना है कि अगर किसी का बीएससी नर्सिंग में एडमिशन नहीं होता है तो उस बच्चे को सबसे पहले प्राथमिकता बीएससी नर्सिंग के बाद किसको देनी चाहिए, जीएनएम को। जीएनएम एक सेकंड ग्रेड नर्स का पोस्ट है, बहुत ही बढ़िया पोस्ट है, ठीक है ना। बहुत अच्छा पेमेंट मिलता है गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज में, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा कोर्स है। मैं फिर से कहना चाहता हूँ, जिस जो बच्चा जीएनएम करेगा उसका करियर, उसका फ्यूचर बिल्कुल बढ़िया है, कहीं कोई बेरोजगार वाली, बेरोजगारी वाली स्थिति नहीं है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।